नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों जब कभी अचार बनाने की बात होती है तो सबसे ज़्यादा परेशानी आती है अचार के मसाले को लेकर यहीं लगता है कि कौन से मसाले की सनुपात में मिलाये जाएं कि अचार बहुत स्वाधिस्ट बने उसका रंग भी वहजार जैसा आए और वह खराब भी ना हो इसी समस्या के समाधान के लिए मैं लेकर आई हूं 100% प्यूर ज़ादों भरा सालों साल चलने वाले अचार मसाले की रेसिपी वह भी बहुत ही आसान से टिप्स और ट्रिक्स के साथ तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी अचार म राई 50 ग्राम इसे बनासी राई भी बोलते हैं फिर मैंने लिया है 10 ग्राम कलाउंजी इसे मंग्रेल भी बोलते हैं इसके अलवा कुछ पीसेवे मसाले लिए हैं ये मोटी कुटी हुई लाल मिर्च है 25 ग्राम काश्मीरी मिर्च पाउडर 25 ग्राम हल्दी पाउडर 25 ग्राम कीइंग मैंने लिया है दो टी स्पून या 10 ग्राम के करीब दोस्तों धनिया से अचार का रंग थोड़ा सा काला हो जाता है इसलिए मैं धनिया नहीं इस्तेमाल कर रही हूं अगर आपको पसंद है तो आप 25 ग्राम साबुत धनिया भी ले सकते हैं तो अब हम इन साबुत मसालों को हलका सा रोस्ट करेंगे इसके लिए मैंने गैस जिला कर तवा घरम होने के लिए लग दिया है और अब हम इस पे डाल रहे हैं सौंफ जीरा और मेति दोस्तों इसे हलके हांतों से चलाते हुए हमें एक से दो मिनट तक भूनना है यहां पर ध् चोटे मसाले डालेंगे क्योंकि अगर एक साथ डाल देंगे तो चोटे मसाले जल जाएंगे मसालों को धीमी आज पर लगबग 2 मिनट तक भूनते हुए मैंने सेख लिया है अब इसमे मैं डाल रही हूं कलॉंजी और राई दोस्तों अब मैं गैस बंद करते रही हूं और पल्टे से चलाते हुए थोड़ी देर इन मसालों को ऐसे ही भूनते रहना है हमें क्योंकि तवा गरम है उसकी गर्मी से ही ये मसाले सिख जाएंगे जितना इने सिखना चाहिए तो देखिए ये मसाला भून गया है अब हम इसे ठंडा होने के छोड़ देते हैं और ये आप चाहें तो इन मसालों को खरल में भी कूट सकते हैं मिक्सी में अगर पीस रहे हैं तो एक बात का ध्यान रखिएगा कि लगातार मिक्सी को नहीं चलाना है नहीं तो ओर हीट होने की वज़े से मसाले के टेस्ट में फरक हो जाता है एक बार में मिक्सी 20-30 सेकेंड के लि अच्छा पीस गया है दरदरा भी है बिल्कुल सही टेक्शर है तो चलिए अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लेते हैं बाकी के फिसे मसालों को भी मैं इसमें मिक्स कर दूंगी पहरे डाल दी हूं मैं नाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर काश्मीरी मिर्च पाउड दोस्तों सचाई तो यह है कि अचार का तीखा और चटपटा स्वाद आता है उसके मसालों से वैसे तो मार्केट में आपको हर तरह के मसाले मिल जाते हैं लेकिन धर पर बने हुए इन मसालों की बात ही अलग है इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है यह बिल्कुल 100% प् इसके लिए है कुछ हासान से टिप पहली बात कि हमें इस मसाले को किसी air tight container में ही रखना है तो मैंने यहां पर एक काच का जार विया है दूसरी बात कि हमें इस मसाले में नमक विला के नहीं रखना है कि गल्ती से भी अगर धकन कभी डीला रह गया तो इसमें moisture आ जाएगा और या बारिश के दिनों में बहुत साउधानी बरतने के बाद भी मॉइस्चर आ जाता है नमक वाली चीजों में तो उससे मसाला खराब हो सकता है इसलिए जब आपको अचार बनाना हो तो थोड़ा ये मसाला लीजिए उसमें नमक डालिए तेल डालिए और अचार बनके तय दोस्तों देखा आपने कितना सुन्दर कलर आया है मसाले का और खुश्बू बहुत अच्छी आ रही है यहाँ पर एक बार आप ये मसाला करके रखेंगे उसके बाद आप इसी मसाले से बना सकते हैं बहुत तरीके के अचार और बहुत तरीके की अचारी सबजियां जैसे बिंडी भर्वा बैगन भर्वा करेला या आम कटहल मिर्ची नीबू करेला करॉंदा किसी भी चीज का अचार बनाईए बहुत ही स्वाधिस्ट बनेगा और अब इसी मसाले से मैं आपको बना के दिखाने जा रही हूं एक इंस्टेंट अचार की रेसिपी जो कि बहुत ही अचार मसाला नमक वाइट वेनिगर मस्टड ऑल अलग रखा हुआ है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो अब हमें एक बड़ा बरतन लेना है और उसमें इन सभी सब्जियों को डाल देना है यह लगबग वेट पे 200 ग्राम सब्जी है और अब मैं इसमें डाल रही हूं अचार का मसाला दो टेबबल स्पून उपर तक भईरा हुआ नमक एक टेबल स्पून या वाइट वेनिगर या सफेद सिरका दो टेबल स्पून तीन टेबल स्पून सर्सों का टेल इसे कच्छा ही डाला है गरम नहीं किया है मैंने तो चलिए इन सबी चीजों को अच्छी दोस्तों ये देखिए अचार हमारा लगबग बन के तयार है इसका कलर देखिए कितना अच्छा कलर आया है और टेस्ट कैसा है ये जाननी के लिए आपको इसे बनाना पड़ेगा और अब इस अचार को किसी काँज की शीशी में या किसी बर्नी में रखना है और उसके बाद सूती कपड़ा बांग के दो से तीन दिन हमें धूब दिखानी है तो दोस्तों तीन दिन के बाद ये अचार खाने के लिए एकड़म तयार हो जाएगा दोस्तों मुझे पूरी उमीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी एक बार इस रेसिपी को फॉलो करक और बेल आइकन भी टच करिए जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शियर करिएगा थैंक यू